Hello guys, welcome to my new blog. आज हम कोई भी रेसिपी शेयर नहीं करने वाले हैं। आज हम जाने वाले हैं मंदिर। आज हम इंदौर के मंदिरों के दर्शन करेंगे क्योंकि paryushan parv चल रहा है और और आज धूप दशमी है। ऐसे में मैं बहुत सारे मंदिर गई हूँ धूप चढ़ाने के लिए, जिसके मैंने छोटे-छोटे क्लिप लिए हैं और आज मैं आपको वही शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले मंदिर गए थे हम ग्रेटर बाबा, जिसे नवग्रह जिनालय भी कहते हैं। ये इंदौर में एयरपोर्ट रोड पर है, जो बहुत ही सुंदर, भव्य और अतिशयकारी मंदिर है। और अगर आप इंदौर में रहते हैं तो ये मंदिर आप ज़रूर जाएं। सबसे पहले हम नीचे वाले मंदिर के दर्शन कर लेते हैं। नीचे वाले मंदिर में पार्श्वनाथ भगवान की मूर्ति है। अब हम इसके दर्शन के बाद ऊपर वाले मंदिर में जाएंगे, जिसमें चौबीसों तीर्थंकर खड़गासन मुद्रा में हैं। और एंटर होते से ही सामने सबसे पहले पार्श्वनाथ भगवान की मूर्ति है और फिर उसके लेफ्ट और राइट साइड में चौबीसों तीर्थंकर की खड़गासन मूर्तियां हैं। मंदिर इतना सुंदर लग रहा है कि जाने का मन ही नहीं हो रहा था, बट बहुत सारे मंदिर के दर्शन करना है, इसलिए यहाँ से दर्शन करने के बाद हम गए जैन कॉलोनी के मंदिर में। मंदिर में चंद्रयान थ्री की सफलतापूर्वक मून पे लैंडिंग की थीम पर मंडल भरा हुआ है, जो बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब यहाँ से दर्शन करने के बाद हम गए अंबिकापुरी के मंदिर में, जहाँ पर एंटर होते से ही भगवान की झांकी बनी हुई है और भगवान के भजन चल रहे हैं, जो बहुत ही प्यारी और सुंदर झांकी है। और आगे जाते से ही भगवान की मूर्तियां विराजमान है। अब इसके बाद हम मंदिर में गए, जहां मंडल भरा हुआ है और यहाँ भी हमने धूप चढ़ाई। और इसके बाद यहाँ से निकलकर हम गए पंचबालाजी के मंदिर में, वहाँ भगवान के दर्शन किए। देखिए सारे ही मंदिर बहुत ही सुंदर सजे हुए हैं। अब इसके बाद हम जाएंगे समोशरण मंदिर, जो जंजीरवाला स्क्वायर पे स्थित है। यहाँ पर सम्मेद शिखर जी की रचना की गई है। सम्मेद शिखर जी जैन धर्म का सबसे बड़ा धार्मिक स्थल है, जो झारखंड में स्थित है और ये उसकी पूरी रचना बहुत ही सुंदर करी हुई है। इसके बाद यहाँ पर स्फटिक की मूर्ति है, जो बहुत ही प्यारी और अलग-अलग कलर में दिख रही थी। अब आरती का समय हो गया है तो हम लोगों ने आरती करी। यहाँ मंडल जी ट्वेंटी की थीम पर भरा हुआ है। अब इसके बाद हम तुलसी नगर के मंदिर गए, जहाँ नंदीश्वर दीप की रचना की हुई है। सारे मंदिरों के दर्शन हो गए हैं। इस ब्लॉग को अब गाइस यहीं एंड करते हैं। आप, आपको ये ब्लॉग कैसा लगा इसके लिए मुझे कमेंट करें और मेरे चैनल पे नए हो तो इसे सब्सक्राइब करें।